ठीक, तो जैसे परगना वाला हम लोगों ने लिखा, अभी क्या लिखा, परगना। ठीक, परगना से पहले तो हम लोगों ने देख रखा था सरकार, ए सरकार, बी परगना। ठीक, तो परगना में हमने ऑफिसर्स देखे, कौन कौन से ऑफिसर देखे बताते जाइएगा। सिकदार, क्या देखा, सिकदार। फिर क्या देखा, मुंसिफ। फिर क्या देखा, मुंसिफ के बाद फिर हमने देखा आमील या जो भी था। और चौथा क्या था, आ, आ, फोटेदार। एंड आ, इसके बाद क्या थे, करकून, ये थे ना, फोटेदार और आमिल एक ही हुआ ना, फोटेदार और आमिल, हाँ सॉरी मुंसिफ, फोट, हाँ हाँ क्या लिखवाया था मैंने, आ, हाँ मुंसिफ, मुंसिफ को आमिल, हाँ मुंसिफ को आमिल बोलते थे। ये हो गया तीसरा फोटेदार। और फिर क्या लिखवाया था, चौथा करकून्स, यही ना, और फिर एंड टू क्लर्क्स, यही है, टू क्लर्क्स, यही है, ठीक है ना। चलिए तो थोड़ा सा एक एक करके इनको एक्सप्लेन कर लेते हैं, थोड़ा सा एक एक करके एक्सप्लेन कर ले। वैसे लिखवा तो दिया हूँ तो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर चाहते हैं तो चलिए एक एक करके एक्सप्लेन कर लेते हैं। क्या हुआ तो लिखिएगा। अब तो इनको तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया, अब एक पॉइंट एक्स्ट्रा लिख लीजिए, यहाँ पर लिखिएगा, देखिए, this special, this special feature, this special feature of administration, this special feature of administration of Sarkar and Parganas was introduced as diarchy, as diarchy system of, as diarchy system of government, as a, as a preventive, as a preventive against rebellions. कहा ना, रिबेल्स, रिबेलियंस की वजह से इसने ये सिस्टम बनाया और बहुत शानदार सिस्टम बनाया। कैसे? तो देखिए यहाँ आपको समझ में आएगा क्या इसके पीछे लॉजिक लगाया इसने। लगाइए, देखिए, generally, generally rebellion occurred, generally rebellions occurred due to one having both finance and military power. अगर एक ही व्यक्ति के हाथ में फाइनेंस और मिलिट्री दोनों दी दी जाए, और वही होता था गवर्नर्स के लिए, गवर्नर्स जो होते थे उनके हाथ में मिलिट्री और फाइनेंस दोनों होता था, तो वो उसी हिसाब से सब चीज़ों को मैनेज कर लेते थे। पर इसने वही चीज़ तोड़ दिया। एक तो साइज छोटा किया, साइज छोटा करने से क्या हो गया, आपकी पावर और आपका फाइनेंस कम हो गया। और वहां पर भी साइज छोटा करने के बाद भी इसने क्या किया, एक ही व्यक्ति के हाथ में दोनों चीजें नहीं दी। कैसे? तो देखिए, एक है सिकदार और एक है मुंसिफ। क्या है? एक है सिकदार और एक है मुंसिफ। तो लिखिएगा, Sher Shah appointed, Sher Shah appointed two persons, Sher Shah appointed two persons of equal ranks. कौन? एक है सिकदार एंड अदर है मुंसिफ। तो सरकार के पोस्ट पर चले जाएंगे तो क्या होगा, चीफ सिकदार, चीफ मुंसिफ। परगना में क्या है, सिकदार एंड मुंसिफ। और दोनों के पास देखिए, सिकदार क्या कर रहा है, लॉ एंड ऑर्डर, यानी कि इसके पास थोड़ा बहुत मिलिट्री है। और मुंसिफ क्या कर रहा है, लैंड रेवेन्यू। तो फाइनेंस किसके हाथ में है, मुंसिफ के हाथ में। सिकदार के हाथ में क्या है, सिकदार क्या है, मिलिट्री ऑफिसर। और मुंसिफ क्या है, इसके हाथ में फाइनेंस है।
तो दोनों दो ऑफिसर हो गए और दोनों अलग-अलग काम कर रहे हैं, लेकिन एक के नीचे ये दोनों क्या है, इक्वल रैंक के हैं, दोनों इक्वल रैंक के हैं। क्या लिखा है, two persons of equal rank, Munsif and Sikdar. तो एक व्यक्ति के हाथ में मिलिट्री और फाइनेंस दोनों नहीं है, तो इस वजह से क्या होगा, इस वजह से रिबेलियन होने के चांसेस मिनिमम हो गए। तो Shah, Sher Shah appointed two persons of equal rank, one, one have, one have, क्या लिखेंगे, one have military power and, and other have financial power. So, so both will act as a check on the other. तो क्या हो गया, दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करते रहेंगे, चेक करते रहेंगे। इससे क्या होगा कि एक व्यक्ति पावरफुल नहीं बन पाएगा, और जब कोई एक व्यक्ति पावरफुल नहीं बन पाएगा तो अपने आप क्या हो गया, रेबेलियन के चांसेस खत्म। भाई रेबल कौन करेगा, जो पावरफुल होगा। कमजोर व्यक्ति रेबल थोड़ा कर पाता है, हमेशा पावरफुल लोग रेबल करते हैं, और यहां पर भी वही हुआ। ठीक, तो ये हो गया किस लेवल पे, ये हो गया हमारे क्या कहते हैं, अ, परगना लेवल पे। अब परगना के अंडर में क्या है, विलेज है। तो अब विलेज के बारे में लिखते हैं। तो हम लोगों ने सरकार लेवल देख लिया, परगना लेवल देख लिया। अब हम लोग कौन सा लेवल देखेंगे, विलेज। क्या देखेंगे, विलेज लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन क्या चल रहा था। सरकार पे चीफ सिकदार, चीफ मुंसिफ, परगना पे मुंसिफ, सिकदार, आमील, फोटेदार और क्लर्क, ये सब हो गए। अब विलेज पे आते हैं, तो लिखिएगा विलेज के बारे में।
लिखिए village, village was the lowest, village was the lowest unit of administration. Village was the lowest unit of administration. Next point लिखिए, the panchayats, the panchayats were in charge of maintaining, in charge of maintaining law and order. Law and order कौन मेंटेन कर रहे हैं? विलेज लेवल पर पंचायत से। तो पंचायत आए कहाँ से? तो पंचायत को Sher Shah Suri ने ही रिकॉग्नाइज किया। तो लिखिएगा Sher Shah gave legal recognition, Sher Shah give legal recognition to the panchayats. उसने इनको लीगली रिकॉग्नाइज किया था कि आप लोग लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करो। ठीक, और क्या कहा देखिए, each panchayat, each panchayat was composed of, each panchayat was composed of elders of the village. तो विलेज के जो उम्र दराज लोग थे उनको पंचायत में जगह दी गई और उन्हीं से कहा गया कि आप लोग अपने गांव के लॉ एंड ऑर्डर को संभालिए। ठीक है, नेक्स्ट लिखिएगा दी पंचायत। क्यों, अब बात यह है कि लॉ एंड ऑर्डर संभालिए और रिकॉग्निशन मिल रहा है, यानी पंचायत जो है इसका कांटेक्ट कहाँ हो रहा है? राजा से हो रहा है। इसका कांटेक्ट सुल्तान से हो रहा है, सुल्तान यानी Sher Shah Suri से हो रहा है। तो Sher Shah Suri के साथ कांटेक्ट कैसे बनेगा? तो या तो आप क्या करो, पंचायत जाएगा किसके पास? सिकदार के पास या मुंसिफ के पास। मुंसिफ जाएगा चीफ मुंसिफ, या सिकदार जाएगा चीफ सिकदार के पास। चीफ सिकदार जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट में, कहां पर?
मिनिस्टर के पास, और मिनिस्टर जब राजा को बताएगा तो इतनी अगर दिक्कत हो जाएगी, इतनी सीढ़ी हो जाएगी, तो पंचायत क्या होगा, पंचायत की बात राजा तक पहुंचेगी नहीं। तो पंचायतों से डायरेक्ट कांटेक्ट में सुल्तान रहता था। तो कैसे रहता था? तो the panchayats, the panchayats maintained touch, the panchayats maintained touch with, with the king through, through the village officials, through the village officials called patwari and चौकीदार। तो विलेज में ऑफिसर होते थे पटवारी और चौकीदार, और वो पटवारी और चौकीदार के थ्रू पंचायत डायरेक्ट राजा के पास अपनी बातों को पहुंचा देती थी। इससे क्या होता था, इससे जो ऑफिसर्स वगैरह होते थे उन ऑफिसर्स के ऊपर लगाम लगी रहती थी, क्योंकि अगर ऑफिसर कुछ गलत करेगा या ऑफिसर ने कुछ भी ऐसा किया, करप्शन किया, किसी साथ गलत किया या बेईमानी करने की कोशिश की या राजा के नियम के हिसाब से नहीं चला, तो वो पंचायत क्या करती थी, चौकीदार या पटवारी के थ्रू वो मैसेज राजा तक पहुंचवा देती थी। इससे क्या फायदा मिला? इससे ये फायदा मिला कि जो राजा अपने ऑफिसर्स को नीचे से ऊपर तक ईमानदारी के रूप में मेंटेन कर पाते था। राजा को इससे फायदा था, लोगों को भी फायदा था, ताकि बीच के ऑफिसर्स जो हैं वो सब बेईमानी ना करे, लोगों के साथ धोखा ना दे, और जो राजा का तरीका है, जो रेवेन्यू का सिस्टम है, वही नीचे तक पहुंचे, बीच में बेईमानी या करप्शन ना हो। तो इस तरह से ये चेक एंड बैलेंस की पूरी सिस्टम को मेंटेन करता था Sher Shah Suri. समझ में आया कितना अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन चलाता था। तो अगर आप इसको समराइज करो Sher Shah Suri का एडमिनिस्ट्रेशन, तो आपको क्या समझ में आएगा? समझ में आएगा कि सेंट्रल लेवल क्या है, सेंट्रल लेवल, सेंट्रल लेवल के नीचे क्या है, प्रोविंसेज, प्रोविंसेज कहिए या सरकार कहिए। और उसके नीचे क्या है? उसके बाद परगना। क्या है? परगना है, यही है ना। और परगना के अंडर में क्या है? विलेज है। सबसे बड़ा क्या है? सेंट्रल लेवल यानी कि एम्पायर, पूरा साम्राज्य। एम्पायर किसमें डिवाइड हो गया? एम्पायर डिवाइडेड इनटू सरकार, सरकार डिवाइडेड इनटू परगनाज एंड परगनाज क्या हो गए? Into villages. सेंटर में कौन है? एम्पायर में कौन है? सुल्तान। सुल्तान के अंडर में कौन है? चार ऑफिसर, चार मिनिस्टर्स जो हमने लिख रखे हैं। चार मिनिस्टर्स कौन कौन से? दीवाने वजारत, क्या है? दीवाने वजारत, फिर क्या है? दीवाने आरीज, फिर क्या है? दीवाने रसालत, और चौथा क्या है? दीवाने इंसा, यानी वजीर यानी प्राइम मिनिस्टर, वजीर कह लीजिए, आरिज यानी कि क्या कह लेंगे? आर्मी, आर्मी को मैनेज करने वाला, रसालत यानी कि फॉरेन अफेयर्स को देखने वाला, और इंसा रॉयल, रॉयल पैलेसेस को इंचार्ज। ये हो गया यहाँ, सॉरी कम्युनिकेशन। और इसके बाद यहाँ के बाद और सबसे हेड तो कौन है? सुप्रीम कौन है? सुप्रीम तो सुल्तान है। सुप्रीम कौन है? सुल्तान है। अब इसने एम्पायर को किसमें डिवाइड कर दिया? सरकार। तो अब सरकार में कौन आ गए? चीफ सिकदार, और दूसरा कौन हो गया? एंड चीफ मुंसिफ। यही दो हमने देखा था। तो ये चीफ मुंसिफ, चीफ सिकदार किसके कंट्रोल में होंगे? ये होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में। ये क्या है? सेंट्रल, और ये है प्रोविंस गवर्नमेंट। तो सेंटर के कंट्रोल में कौन होंगे? चीफ सिकदार, चीफ मुंसिफ, ठीक है। और दोनों का पोस्ट इक्वल है। चीफ सिकदार भी इक्वल उस वही पावर है जो एक चीफ मुंसिफ की है, बस दोनों का काम अलग है। सिकदार क्या कर रहा है? लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर, और मुंसिफ क्या कर रहा है? फाइनेंस देख रहा है। उसके बाद आ गए परगना। तो परगना में हमारे पास ऑफिसर बढ़ गए, तो एक आ क्या आ गया?
सिकदार आ गया, फिर आ गया मुंसिफ आ गया, मुंसिफ आ गया, उसके बाद क्या आ गया बताइएगा? मुंसिफ के बाद क्या है? फोटेदार है ना, मुंसिफ के बाद फोटेदार, फोटेदार के बाद क्या है बताइए? करकून। और हर के पास क्या हो गए? दो क्लर्क्स। क्या हो गए? दो क्लर्क्स हो गए। तो इस तरह से हाँ सबके पास दो दो क्लर्क दे दे, हाँ चारों को दो दो क्लर्क दे दिए गए। या लेकिन ये कहीं कंफर्म नहीं है, ये कंफर्म है कि दो क्लर्क होते थे। और हुआ क्या कि जो अरे क्या कहते हैं गवर्नमेंट की लैंग्वेज है, यानी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, कोर्ट लैंग्वेज है, वो पर्शियन है, तो रिकॉर्ड पर्शियन में मेंटेन होगा। लेकिन आम पब्लिक की लैंग्वेज हिंदी है, तो आम पब्लिक के लिए रिकॉर्ड हिंदी में, यानी उसकी कॉपी, यानी उसको ट्रांसलेट कर रहा है। तो एक जो है क्लर्क वो पर्शियन में क्या कर रहा है, रिकॉर्ड मेंटेन कर रहा है, और दूसरा उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके हूबहू उसी की कॉपी बना रहा है हिंदी में। तो हिंदी आम लोगों के लिए हो गई, और जो क्या कहते हैं ये हो गया पर्शियन, ये दरबार यानी कि ऑफिस ऑफ दरबार के लिए हो गया। और विलेजेस में क्या है, पंचायत हैं। क्या है? पंचायत हैं। पंचायत में बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं, और ये सारे जाके पंचायत विलेजेस में काम करेंगे, क्योंकि यही तो जा एक एक विलेज में जाकर क्या करेंगे, लैंड रेवेन्यू, टैक्स और ट्रेजरी का काम सब कुछ इन्हीं लोग को करना है। तो इस तरह से पूरा सिस्टम इसने डेवलप किया। और दो पोस्ट इक्वल स्टेटस का क्यों बनाया? क्योंकि रिबेलियन से एक ही आदमी के हाथ में मिलिट्री और फाइनेंस नहीं दिया, दोनों दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। और यहाँ पर तो और छोटे छोटे हिस्से बना दिए, तो रिबेलियन की कोई झंझट ही नहीं हुआ, कोई दिक्कत ही नहीं हुआ। इस तरह से इसने पूरे अपने एडमिनिस्ट्रेशन को संभाला। तो यहाँ याद क्या रखना है, empire, empire was divided into sarkar, sarkar was divided into pargana, और परगना के अंडर में कई विलेजेस, क्योंकि पहले विलेजेस बने हैं तो परगना को विलेज में डिवाइड नहीं करते हैं। क्या कहा जाता है, several villages comprises as the pargana. ठीक है, क्योंकि विलेजेस तो पहले से आए हैं, विलेज से परगना, परगना सरकार, सरकार से एम्पायर बना, नीचे से ऊपर ऐसे जाते हैं, हम लोग ऊपर से नीचे पढ़ रहे हैं। ठीक है, इस तरह से हमारा क्या हुआ, Sur Empire का क्या हुआ, एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम कंप्लीट हुआ, और एक एक चीज हमने डिस्कस कर लिया।
अब Sur Empire की जो नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो थी Sur Empire की लैंड रेवेन्यू और रेवेन्यू और क्या कहते हैं, आ, हाँ, लैंड रेवेन्यू सिस्टम। इसने लैंड रेवेन्यू सिस्टम बहुत अच्छा डेवलप किया था। तो अब हम लोग पढ़ेंगे Sur Empire के टाइम का लैंड रेवेन्यू सिस्टम, या Sur Empire कह लीजिए, या यूं कहे कि Sher Shah Suri का लैंड रेवेन्यू सिस्टम। यही एक इंपॉर्टेंट राजा ही हुआ, उसके अलावा तो कोई सुल्तान आया ही नहीं काम का, काम का हमने देख रखा है वो पॉलिटिकल History में। तो यहाँ पर क्या है, Sur Empire का ये एडमिनिस्ट्रेशन, सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल के बाद प्रोविंसेज में परगना, सॉरी सरकार, परगना और विलेजेस और सारे ऑफिसर्स। अब हम लोग देखेंगे क्या, land revenue system of Sher Shah Suri. तो शॉर्ट इतना तो मैंने डिटेल में आपको पढ़ा, लेकिन शॉर्ट नोट इसी तरह का बनेगा जैसे ये आपको दिख रहा है ना, ये शॉर्ट नोट हो गया Sur Empire का एडमिनिस्ट्रेशन का। अब इसको ऐसे बनाइए या आप ऊपर से लेके नीचे तक बनाइए, या थोड़े से और इसमें कुछ आप फ्लो चार्ट या डेकोरेशन कर सकते हो तो कर लीजिए, लेकिन अंत, अंतिम क्या है, यही आपको निकल के आएगा रिजल्ट। ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं कहाँ, land revenue of Sher Shah Suri. ठीक है, तो ये अब रब कर दें।